पाकिस्तान क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर इंजमामुलहक ने बीच वर्ल्ड कप में अपनी पोस्ट से रिजाइन दे दिया है ये कोई पहला मोका नहीं है जब इंजमामुलहक ने इस पोस्ट से रिजाइन दिया और वो दोबारा इस पोस्ट पर आ गए लेकिन इस पार ये जो उन्होंने रिजाइन दिया है टीम की परफॉर्मेंस की वज़े से नहीं दिया जबकि यहाँ पर मामला कुछ और है दरसल में इंजमामुलहक एक कमपनी है पाकिस्तान की यहसू इंटरनेशनल जो सेलिब्रिटीज को मैनेज करती है और उनको एड्स देती है जो उस कमपनी के पास एड्स आते हैं और उनकी मदब से यह कमपनी अच्छा खासा पैसा कमाती है इसके शेयर ओल्डर इंजमामुलहक भी है और ये कमपनी मैनेज करती है पाकिस्तान के तीन एक्टिव क्रिकेटर्स को बाबा रासम, मुहमद, रिजवान और शाही नाफरीद और जब इन तीनों को ये कमपनी मैनेज करती है तो जड़ा सोचिए ये कमपनी हमेशा चाहेगी कि ये तीनों पाकिस्तान की टीम में रहें क्योंकि ये पाकिस्तान की टीम में रहेंगे तो ब्रांड इनको ज्यादा एड्स देंगे और जब ब्रांड इनको ज्यादा एड्स देंगे तो कमपनी की ज्यादा कमाई होगी company की ज्यादा कमाई होगी तो इनसमामूल हक की भी ज्यादा कमाई होगी और क्योंकि इन तीनों में से एक खिला जिए पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का captain है जिसको पाकिस्तान में सबसे ज्यादा advertisement मिलते हैं किसी भी एक्टर से ज्यादा पाकिस्तान में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कैप्टन को एडवर्टाइजमेंट मिलते हैं तो यहाँ पर कन्फिलिक्ट ओफ इंट्रेस्ट हो गए आइंज मामुलक के लिए है और जिसके बाद उन्होंने अपनी पोस्ट से रिजाइन दे दिया है और अब वो वापस लोटेंगे इस पोस्ट पर अगले 5-7 साल तक इसकी उमीद भी ना के बराबर है फिलाल पाकिस्तान में अगर एक और मैच हारा आया न्यूजिलाइन अपने सारे मैच जीत लिए बचे हुए तो पाकिस्तान वाल्ड कप के फाइनल में नहीं पहुच पाएगा ये बात भी कन्फर्म है यहीं न्यूजिलाइंड ने एक मैच भी जीत ले अपने बचे हुए मैचों में से तो भी पाकिस्तान वाल्ड कप के सेमी फाइनल नहीं पहुच पाएगा क्योंकि न्यूजिलाइंड के फिर 10 पॉइंट हो जाएंगे और उन्होंने अपने पिछले मैच इतने अंतर से जीते हुए हैं कि अगर पाकिस्तान यहाँ से अपने सारे मैच जीत भी लेता है तो भी न्यूजिलाइंड का जो न्या टरंड देटा वो पाकिस्तान से ज्यादा ही रहेगा तो चलिए दोस्तों मेरा उल्द ही आफिलाल इस वीडियो के लिए इतने ही आगे भी सी तरह की वीडियो के लिए बने रहेए मेरे साथ धन्यावाद